स्वागत है आप सभी के चैनल पे। आज हम बात करने वाले हैं neem coated urea के बारे में, कैसे ये डिफरेंट होता है सिंपल प्लेन urea जो कि हम इस्तेमाल करते हैं चालीस परसेंट वाला, उतना ही आता ही है। तो मैं आप लोग को बताना चाहूँगा कि जैसे कि पहले जो सिंपल प्लेन urea आता है उसको हम लोग इस्तेमाल करते हैं खड़े पानी में, लेकिन वो वैसा उसको नहीं करना चाहिए, ठीक है। खेत में जब थोड़ी नमी रह जाए तो आप उसका इस्तेमाल करें, बाकायदे करें, ठीक है। अब जो है कि आ गया है तरह तरह के कोटेड urea आ गए हैं, जैसे जिंक कोटेड urea आ गया, सल्फर कोटेड urea आ गया है और ये neem coated urea है ही। सबसे ज़्यादा पॉपुलर हो रहा है ये neem coated urea. अभी मैं आपको बताता हूँ कि क्यों पॉपुलर हो रहा है, इसके पॉपुलर होने का वजह क्या है और सरकार इसको इतना प्रमोट क्यों कर रही है। चलिए, तो मैं बता रहा हूँ कि पॉपुलर क्यों हो रहा है। इसका आप काम करने का तरीका पहले समझिए, क्योंकि काम करने का तरीका अगर आप समझ गए तो आपके लिए आसानी होगा इसको समझना। तो जैसे इस पे नीम के तेल का लेप लगाया गया होता है, ये इंडस्ट्री में होता है, हमारे वहाँ इफ़को है और क्रिबको, पता नहीं क्या क्या है, बहुत सारे संस्थाएं हैं, तो वहाँ पे ये सब काम किया जाता है। उसका कोटिंग करने का एक ही मतलब होता है कि इसको agriculture के अलावा कहीं और इस्तेमाल ना किया जाए, ठीक है। और agriculture में अगर इस्तेमाल हो भी रहा है तो कैसे इसका सटीकता से इस्तेमाल हो। neem coated urea जो होता है कि वो धीरे धीरे रिलीज होता है urea, यानी धीरे धीरे पौधों को मिलता है और लंबी अवधि तक मिलता है। ऐसा नहीं है कि आपने डाला और वो तुरंत कुछ हफ्तों में कुछ वो ख़त्म हो गया, ऐसा नहीं है, बिल्कुल नहीं है। तो मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि हम लोग खड़े पानी में urea का इस्तेमाल करते हैं, जो कि बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। मैं आपको बताता हूँ कि वो पूरा का पूरा जो है कि मतलब लीच कर जाता है, नीचे रिस जाता है, पानी के साथ बहुत ही घुलनशील होता है, तो वो उसके साथ रिएक्शन करके नीचे चला जाता है, गैस के फॉर्म में उड़ जाता है, तो बहुत ही भारी नुकसान उठाना पड़ता है। आप जो है कि उस उसका इस्तेमाल तब करिए जब खेत में नमी रह जाए, और फिर neem coated urea का इस्तेमाल करिए, ये आपको लंबी अवधि तक फ़ायदा देगा। अब देखिए कि ये सरकार इसको प्रमोट क्यों कर रही है। असल में होता क्या था कि जैसे urea का हाँ हमारे वहाँ अभाव हो जाता था, जबकि हमारे वहाँ urea का कोई अभाव नहीं होना चाहिए था। इसका मेन कारण ये था कि ये केमिकल इंडस्ट्रीज में चला जाता था और किसानों को मिलने की वजह न मिल पाना, और फिर किसानों को तो urea मिलने से रह जाता था और फिर चला जाता था वो केमिकल इंडस्ट्रीज में। तो सरकार ने इस चीज़ को रोकने के लिए मतलब तरह तरह के रिसर्च प्रोग्राम चलाया और फिर बाद में ये निकाला कि neem coated urea किया जाए और फिर urea को कोट किया जाए ताकि वो केमिकल इंडस्ट्री में इस्तेमाल ना हो पाए। और मैं आपको बताता हूँ कि ये जो है कि इसमें नीम होने के, नीम के तेल का लेप होने की वजह से जो है कि पौधों पे इसका कीट प्रकोप, कीटों का प्रकोप पौधों पे कम होता है, क्योंकि आप जानते हैं कि नीम में जो है कि औषधीय गुण होते हैं, तो इसका जो है कि बहुत ही अच्छा इफेक्ट होता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि नीलगाय इसको खाते नहीं हैं, ठीक है। अगर इस पे आप फोलियर स्प्रे कर देते हैं फसलों पे तो नीलगाय जो है कि आपके खेत में घुसेगी ही नहीं, उसको छुएगी नहीं। कई लोगों के मामले में ये सामने आए हैं, तो यही था आपको बताना कि neem coated urea है और फिर आप उसको इस्तेमाल करिए, आप उसको समझेंगे तभी तो इस्तेमाल करेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करें और फिर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, हमारे साथ जुड़े रहें।